नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं UGC NET exam city slip के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको UGC NET exam की सिटी चेक करनी है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको UGC NET exam की सिटी चेक करनी है। तो आपको बता दें, UGC NET exam city check करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो देख पाएंगे UGC NET exam city slip 2023। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे UGC NET exam city 2023 direct link. आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। अब कुछ इस प्रकार से आपके सामने एक पेज आएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन नंबर इस बॉक्स के अंदर फिल करने हैं और उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देना है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर आप फिल कर देंगे। डेट ऑफ बर्थ को फिल करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर ये captcha code as it is इस बॉक्स के अंदर फिल कर देना है। कैप्चा कोड फिल करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने UGC NET exam की सिटी स्लिप ओपन हो जाएगी। ऊपर यहाँ पर आपके बारे में जानकारी देखने को मिलेगी, उसके ठीक नीचे यहाँ पर आपको डेट ऑफ एग्जाम देखने को मिल जाएगा। इसके साथ यहाँ पर आपको शिफ्ट ऑफ एग्जाम और टाइम ऑफ एग्जामिनेशन भी यहाँ देखने को मिलेगा और यहीं पर आपको नीचे देखने को मिलेगी सिटी ऑफ एग्जामिनेशन। आपको बता दें जो आपके एडमिट कार्ड है वो एग्जाम से कुछ दिन पहले जारी कर दिए जाएंगे। जैसे ही एडमिट कार्ड आएंगे Education India आपको सबसे पहले प्रोवाइड करवा देगा। इसीलिए अभी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कैसे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।